नमस्कार, AIPPA के इस मंच पर आप सभी का स्वागत है। AIPPA यानी All India Progressive Politics Association एक मुहिम है जो कि ऐसे विचार या ऐसे व्यक्ति जो समाज में प्रगतिशील राजनीति के पोषक हों उनको एक मंच प्रदान करता है। इसी सिलसिले में हम आज पहुंचे हुए हैं मनीष शुक्ला जी के पास, जो कि लखनऊ महानगर युवा मोर्चा के मंत्री हैं। सीधे इनसे बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि वर्तमान में जो राजनीति हो रही है वो किस दिशा में हो रही है और उसमें किस तरीके से सुधार होना चाहिए। मनीष जी, आपका बहुत बहुत स्वागत। मनीष जी, सीधे मुद्दे पर आते हैं। जो वर्तमान में राजनीति हो रही है, जिस तरीके से जातिवाद हावी हो जाता है, कभी धर्म हावी हो जाता है, मुख्य मुद्दे पिछड़ जाते हैं, ऐसी राजनीति से आप कितना संतुष्ट हैं और किस तरीके से इसमें बदलाव किया जा सकता है?
सबसे पहली बात तो ये है कि जो भी पार्टियाँ हैं, जैसे जैसे चुनाव आता है तो ये लोग जो विकास, हमें तो पहले सबसे पहले विकास के मुद्दे पे कि हमारे देश का विकास कैसे हो, हमारे प्रदेश का विकास कैसे हो, हमें इस चीज़ को लेके सभी पार्टियों को एकजुट होके और सारी बातें करनी चाहिए। मगर होता क्या है कि जैसे जैसे चुनाव आता है तो हम लोग जातिवाद की तरफ भाग जाते हैं और कोई मुस्लिमों को साथ लेके चल रहा है, कोई ब्राह्मणों को साथ में लेके चल रहा है, कोई ओबीसी को साथ में लेके चल रहा है। तो हम लोग जो हैं इन सबको भुला के सिर्फ विकास के मुद्दे पर बात करें। विकास के मुद्दे पे बहन mayawati जी ने जो काम किया था, उसके बाद अखिलेश जी आए, उन्होंने कहा ये मेरा है। अब जो योगी जी का है, जो योगी जी कर रहे हैं, उस पर भी अखिलेश यादव कह रहे हैं कि ये मेरा है। ये किसी का पर्टिकुलर नहीं होता है, ये यूपी गवर्नमेंट का है। तो कोई भी सरकार आएगी, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार हो, चाहे वो samajwadi party के को, ये यूपी के विकास के लिए होता है, ना कि किसी पर्टिकुलर एक आदमी का होता है।
जी बिल्कुल, बात uttar pradesh की हो रही है। जैसे सर्वांगीण विकास के मुद्दे होते हैं, शिक्षा हो गया, स्वास्थ्य हो गया, बिजली हो गई, पानी की व्यवस्था हो गई, ये मुद्दे सालों से चले आ रहे हैं, घोषणा पत्रों में तो जरूर होते हैं, लेकिन जब चुनाव का ऐन चुनाव का मौका आता है, चुनाव की जब बात आती है, घोषणा हो जाती है चुनाव की तारीखों की, तो कहीं ना कहीं ये मुद्दे पिछड़ जाते हैं। बात फिर वही जातिवाद, धर्म, ये सब चीज़ें आ जाती हैं। ऐसा क्यों है?
ऐसा इसलिए होता है क्योंकि शुरू से कुछ लोगों ने इसको एक अपना वोट बैंक समझ रखा है कि हम अगर जातिवाद पर भा, भागेंगे तो हमें बेनिफिट होगा। इससे मगर क्या है, इसमें जनता का नुकसान होता है, आपस में लड़वाया जाता है। इसमें पार्टियों का और नेताओं का तो फ़ायदा होता है कि भाई उकसाऊ भाषण दे के किसी जातिवाद के पक्ष में बोलना, मगर इसमें क्या है कि प्रदेश का और देश का नुकसान होता है, जो कि ये गलत है।
अच्छा, एक और बात है, आप चूँकि युवा हैं और जो आप जो है उसी टीम के पदाधिकारी भी हैं, तो युवा जो है as a career engineering sector को अपना लेता है, लेकिन कभी वो राजनीति में जो है एज अ करियर नहीं अपनाता। संख्या कम है जो कि युवा शुरू से ऐसा सोचे कि हमको राजनीति में ही अपना करियर बता बनाना है। क्या राजनीति का स्तर गिरने की वजह से यह हालत है?
नहीं, इस जगह तो मैं ये कहूँगा कि जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है तो युवाओं को काफ़ी चांस मिला है और काफ़ी युवा जो राजनीति में आए हैं और उन्हें अच्छे दायित्व पे भी हैं और हम जैसे युवा मोर्चा लखनऊ महानगर के मंत्री हैं तो हमारे युवा मोर्चा से पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष जो हैं अनुराग ठाकुर जी, आज केंद्र में मिनिस्टर हैं। हमारे यहाँ पे पूर्व अध्यक्ष जो दयाशंकर जी हैं, वो भी संगठन में अच्छी ज़िम्मेदारी निभा रहे हैं। तो इन सब, ये सब भी लोग हमारे प्रेरणा स्रोत हैं और हम भी उन्हीं के आदर्शों पे आगे चलना है और हमारे साथ में कई युवा जो भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हैं और जनसेवा के कार्य में लगे हुए हैं कंटिन्यू।
अच्छा, वापस आते हैं स्वास्थ्य के मुद्दे पे, क्योंकि स्वास्थ्य एक सर्वांगीण विकास का मुख्य मुद्दा होना चाहिए। जब तक स्वास्थ्य सेक्टर आपका, मतलब नहीं कहते कि जब तक आप हेल्दी नहीं होंगे तब तक कोई अच्छा काम नहीं हो सकता, तो उसके लिए स्वास्थ्य सेक्टर का मजबूत होना जरूरी है। कोरोना में हमने देखा कि तमाम तरह के जो है कोरोना का जिस तरीके से लहर आया, हमारी तैयारी भी नहीं दिखी उस तरीके से और काफ़ी कुछ अधूरापन लगा। तो अभी इसमें बहुत ज़रूरत है सुधार करने की। उस स्थिति में जो है पार्टियाँ जो है इस पर क्यों, ये वजह है कि ये सेक्टर सालों से जो मुद्दा बना हुआ है लेकिन आज भी पीछे है।
स्वास्थ्य के मुद्दे पे मेरी क्या, मेरे जैसे कई युवाओं की और कई लोगों की ये सोच होती है कि अगर देश में कोई दो चीज़ें फ्री हों, एक शिक्षा और एक स्वास्थ्य, तो इस पे मोदी जी काम कर रहे हैं। अभी कोरोना जैसी महामारी में उन्होंने फ्री वैक्सीनेशन पूरे देश में करोड़ों लोगों को लगवाया है और आगे भी जैसे आयुष्मान भारत जैसी योजना जो लाए हैं, जो निःशुल्क जिससे लोगों को लाभ मिल रहा है और आगे भी इसका बेनिफिट मिलता रहेगा।
AIPPA की जो मुहिम है, AIPPA की मुहिम है कि देश में इशू बेस्ड पॉलिटिक्स होनी चाहिए, मुद्दा आधारित राजनीति होनी चाहिए और ऐसे लोग जो कि इसके पोषक हैं उनको एक मंच पर लाया जाए। तो इस मुहिम को आप किस तरीके से देखते हैं? हमारे AIPPA जो All India Progressive Politics Association है, इस मुहिम को आप किस तरीके से देखते हैं और क्या सुझाव देना चाहेंगे?
बहुत अच्छा मंच है और मेरे जैसे युवाओं को जो आज आपने ये चांस दिया है, ऐसे ही कई लोगों को भी मिला है और बहुत अच्छी मुहिम है, इसके लिए मैं आपको धन्यवाद देता हूँ।
जी मनीष जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो आप मनीष शुक्ला जी थे जिन्होंने सीधे तौर पे देश में जिस तरीके से जो राजनीति चल रही है उसमें किस तरीके से बदलाव होना चाहिए उस पर अपने विचार रखें। आप जुड़े रहें AIPPA के साथ, फिर हम अगले एपिसोड में किसी दूसरे गेस्ट के साथ मिलेंगे। हमारे चैनल को आप लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।